सर्दियों में सκιन को मोश्यूराइज करते रहना चाहिए और आप यह किसी भी अच्छी क्रीम, लोशन या मोश्य।राइजर से कर सकते हैं लेकिन अपनी तवचा को मोश्यूराइज करने के लिए सकिन मोश्यूराइजर का जादा उपयोग भी नहीं करना चाहिए। त्वचा को जादा मॉस्चुराइज करना आपके त्वचा पर मुहासों को जन दे सकता है क्योंकि जादा मॉस्चुराइजर के इस्तमाल से आपके स्किन पोर्ट्स बंद हो जाते हैं ओवर मॉस्चुराइजिंग आपकी तवचा को चिपचिपपा बनाने के साथ साथ दाग धपे दिखने की संभावना को भी बढ़ा देती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपको किस समय मॉस्चुराइजर यूज करना चाहिए जिससे कि आपको इन प्रॉब्लम्स का सामना ना करना पड़े। आप अपनी तवचा पर मॉस्चुराइजर हमेशा नहाने के बाद या फिर चहरा धोने के बाद गीली तवचा पर लगाए। इसके अलावा आप रात को सोने से पहले भी चहरा धोकर मॉस्चुराइजर का इस्तमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप बहुत ही कम मात्रा में अपने चेहरे पर मॉस्चुराइजर का इस्तमाल करें। सर्दियों में आप हफते में एक बार अपनी तवचा को अच्छे से साफ कर लें। इससे डेट स्किन सेल्स हड जाएंगी और तवचा अच्छे से मॉस्चुराइज भी हो पाएगी। तो इस तरह अगर आप अपनी स्किन की देख भाल करेंगे तो इस मौसम में आपकी तवचा हेल्थी, ग्लोइंग और सौफ बनी रहेगी।